प्राइम टाइम बाल की खाल एपिसोड टू में आप सबों का स्वागत है आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल कचर बचर और मैं रतना कर विश्रा आप सबों को प्रणाम करता हूँ तो आज का सवाल मेरा रवीज जी से ये है कि जब राहुल गांधी ने ये कहा कि चोकिदार ही चोर है उस समय आपने अपने प्राइम टाइम पर उन चोकिदारों के बारे में क्यों नहीं बताया कि उन्हें ये सोचकर कैसा लगता होगा वो 18-18 घंटे तक पहरा देते है और फ जब किसी महले और सोसाइटी में चोरी होती है तो सबसे पहले चोकिदार कोई सक्के नजर से देखा जाता है आप क्या सोचके मोदी जी के इस स्लोगन के बाद अब लगातार दो दिन से अपने प्राइम टाइम पर कवर कर रहे हैं कि क्या आप भी चोकिदार है हाँ हम सभी चौकिदार है अपने घर की देखवाल करते हैं अपने समाज की देखवाल करते हैं अपने वर्क प्लेस पर अपनी देखवाल करते हैं हम चाहते हैं कि हम खुशी और सांती से रहे इस देश में कौन क्या फैला रहा है यह आपके चैनल को देखने से और यह आपका चैनल नहीं आपकी सूज बूज जो आप चौकीदार के पक्ष में खड़े होते और कहते ना भाई तुम चोर नहीं हो, राहूल गांधी ने ऐसा गलत कहा, आज जब कोई ये कह रहा है कि हाँ मैं भी चौकीदार हूँ, तो आप सब चौकीदारों का इंटरव्यू दिखा रहे हैं, आज ये कहा की पत्रिकारिता है, और इस पत्रिकारिता में आप क्या कहना चाहरे हैं, हाँ सही बात है, आप सवाल पूछो सरकार से, आप का हक है जो आप सवाल पूछ सकते हैं, लेकिन ये बेतु का सवाल है की नहीं है, बस मैं यहाँ पर लोगों को उनके विवेक पर छोड़े जा रहा हूं कि क्या वो चौकिदार के साथ है या चौकिदार चूर है ये कहने वाले के साथ है तो नमस्कार और आपको यदि ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए और ये जो लाल वाला पटन है इसको दवाईए और लोगों तक झाये!